स्वागत है आपके अपने चैनल K2 fantasy sports में। Bangladesh Premier League Chattogram Challengers versus Rangpur Riders, date 8 फरवरी 2023, टाइम शाम के 6 बजे, मैच नंबर 40। मैच वेन्यू की बात करें तो Shere Bangla national stadium Mirpur Dhaka Bangladesh में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, सतह इस स्थान पर 145 से कम के स्कोर का पीछा करना आसान बना देगी, क्योंकि यह उस दिन का दूसरा खेल होगा जिससे बल्लेबाजों और स्पिनरों को अधिक लाभ होगा। इस मैदान पर दूसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने वाले टीम ने अधिकतर मैच जीते हैं। वेदर रिपोर्ट की बात करें, बारिश की ज़्यादा संभावना नहीं होगी और रात का मौसम सामान्य रहेगा। आज का खेल पूरा होने की उम्मीद है। तापमान 16 से 19 डिग्री सेल्सियस रेंज में होगा। यहाँ का मौसम क्रिकेट खेलने के लिए आदर्श होना चाहिए। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। Toss and playing 11 batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको video अच्छा लगे तो video को लाइक और subscribe कर दीजिएगा। Shere Bangla national stadium score record की बात करें तो टोटल मैच 220 खेला गया है। बैटिंग फर्स्ट वाले 101 मैच जीते हैं, बॉलिंग फर्स्ट वाले 118 मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ इक्यावन है, सेकेंड इनिंग एवरेज स्कोर 136 है। हाईएस्ट टोटल 218 है, दो विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट टोटल 44 है, 10 विकेट के नुकसान पर। हाईएस्ट चेस्ट बाय 207, दो विकेट के नुकसान पर, जबकि लोएस्ट डिफेंडेड है निन्यानवे, नौ विकेट के नुकसान पर। Chattogram Challengers cricket team injury की बात करें तो इसका अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Rangpur Riders cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Chattogram Challengers versus Rangpur Riders dream eleven prediction की बात करें तो रंगपुर राइडर्स हाल के मैचों में अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, वे मैच जीतने के प्रबल दावेदार है। Chattogram Challengers versus Rangpur Riders head to head की बात करें तो चट्टोग्राम चैलेंजर्स एक मैच जीते हैं, जबकि रंगपुर राइडर्स दो मैच जीते हैं। चट्टोग्राम चैलेंजर्स टीम की बात करें तो पहले विन और आखिरी में चार लॉस। मेहंदी मरूफ की बात करें तो 21 बॉल पर 8 रन की पारी खेलें, दो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, 40 बॉल पर बावन रन की पारी खेले, तीन बॉल पर पाँच रन की पारी खेले और आखिरी मैच में चौदह बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले थे। इरफान सुकुड़ की बात करें तो यह विकेट कीपर है जो नौ बॉल पर सात रन की पारी खेले, छः बॉल पर नौ रन की पारी खेले, उन्नीस बॉल पर बीस रन की पारी खेले, ग्यारह बॉल पर पाँच रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। उन्मुक्त चंद की बात करें तो तीन बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, तेरह बॉल पर सोलह रन की पारी खेले, इक्कीस बॉल पर सोलह रन की पारी खेले, फिर अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे और आखिरी मैच में दस बॉल पर पाँच रन की पारी खेले थे। अफीफ हुसैन की बात करें तो पहला मैच में तीन बॉल पर एक रन की पारी खेले, उनचास बॉल पर छियासठ रन की पारी खेले, सत्ताईस बॉल पर चौंतीस रन की पारी खेले, तेईस बॉल पर सैंतीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। उस्मान खान की बात करें तो विकेट कीपर है जो उनतीस बॉल पर तीस रन की पारी खेले थे, इकतालीस बॉल पर बावन रन की पारी खेले, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, तीन बॉल पर चार रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में इकतीस बॉल पर पैंतालीस रन की पारी खेले थे। स्वागता होम की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है जो दो बॉल पर एक रन की पारी खेले, दस बॉल पर बारह रन की पारी खेले, उनतीस बॉल पर चौवन रन नॉट आउट की पारी खेले थे, पाँच बॉल पर दो रन की पारी खेले और आखिरी मैच में इकतीस बॉल पर बावन रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह एक विकेट निकाले, अगला मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे, अगला दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। कर्टिस कैम्फर की बात करें तो पहला मैच में यह सोलह बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले, अगला मैच में जीरो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, चार बॉल पर चार रन की पारी खेले थे, पच्चीस बॉल पर पैंतालीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में यह तीन विकेट निकाले और आखिरी चार मैच में यह विकेट लेस रहे थे। डरविश रसूली की बात करें तो ग्यारह बॉल पर पाँच रन की पारी खेले, नौ बॉल पर इक्कीस रन नॉट आउट की पारी खेले, सत्रह बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले थे, छब्बीस बॉल पर पच्चीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में चौदह बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले थे। जियाउर रहमान की बात करें तो बीस बॉल पर चौंतीस रन नॉट आउट की पारी खेले, दो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, बारह बॉल पर चौबीस रन की पारी खेले, नौ बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले और आखिरी मैच में पाँच बॉल पर दो रन की पारी खेले थे। यह लगातार दो मैच में दो दो विकेट निकाले थे, अगला मैच में बॉलिंग नहीं किया, फिर अगला मैच में विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। मृत्युंजय चौधरी की बात करें तो लगातार दो मैच में यह दो दो विकेट निकाले थे, अगला मैच में विकेट लेस रहे, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। मोहम्मद निहादुज्जमन की बात करें तो पहला मैच में यह एक विकेट निकाले थे, अगला मैच में विकेट लेस रहे, फिर एक विकेट निकाले, फिर चार विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। बेंच प्लेयर की बात करें तो अल आमीन है, आसन प्रियंजन है, अभिषेक मित्रा है, ख्वाजा नफे है, मैक्स ओडॉड है, टैफिकू खान है, मेहंदी हसन राना है, फरहाद रजा है, मलिंदा पुष्पा कुमारा है, विजयाकांत व्यासकांत है, अब्बू जायब है, शाहनवाज दहानी है, तेजुल इस्लाम है और विश्वा फर्नांडो है। रंगपुर राइडर्स टीम की बात करें तो यह लगातार पाँच मैच जीते हैं। मोहम्मद नईम की बात करें तो पहला मैच में बत्तीस बॉल पर पैंतालीस रन की पारी खेले, अगला मैच में दो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, पाँच बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, इक्कीस बॉल पर अट्ठारह रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में उनतीस बॉल पर चौंतीस रन की पारी खेले थे। रोनी तालुकदार की बात करें तो पैंतीस बॉल पर छियासठ रन की पारी खेले, उनतालीस बॉल पर चौंतीस रन की पारी खेले, अट्ठाईस बॉल पर उनतीस रन की पारी खेले थे, अड़तीस बॉल पर इकतालीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बारह बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले थे। शोएब मलिक की बात करें तो चौबीस बॉल पर इकतालीस रन नॉट आउट की पारी खेले, अगला मैच में पाँच बॉल पर सात रन की पारी खेले, फिर पाँच बॉल पर छः रन की पारी खेले, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में पैंतालीस बॉल पर पचहत्तर रन की पारी खेले थे।
नूरुल हसन की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है, साथ ही विकेट कीपर भी है, जो पहला मैच में सत्रह बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले थे, अगला मैच में तैंतीस बॉल पर इकसठ रन की पारी खेले, दस बॉल पर छः रन की पारी खेले थे और आखिरी दो मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। मेहंदी हसन की बात करें तो पहला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, अगला मैच में पाँच बॉल पर चार रन की पारी खेले, तैंतालीस बॉल पर बहत्तर रन की पारी खेले, बारह बॉल पर आठ रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में दो बॉल पर एक रन की पारी खेले थे। यह लगातार तीन मैच में एक एक विकेट निकाले थे, अगला मैच में दो विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। आरोन जॉन्स की बात करें तो पहला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, फिर अगला मैच में तेईस बॉल पर बारह रन की पारी खेले, अंठावन बॉल पर तिरपन रन की पारी खेले थे, तीस बॉल पर बीस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में उनसठ बॉल पर पैंतीस रन की पारी खेले थे। अजमतुल्ला उमर जाई की बात करें तो पहला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, अगला मैच में नौ बॉल पर सात रन नॉट आउट की पारी खेले, आठ बॉल पर बारह रन नॉट आउट की पारी खेले थे, फिर नौ बॉल पर चार रन की पारी खेले और आखिरी मैच में चौबीस बॉल पर बयालीस रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला दो मैच में यह दो दो विकेट निकाले थे, फिर अगला मैच में तीन विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। शमीम हुसैन की बात करें तो पहला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, अगला मैच में ग्यारह बॉल पर आठ रन की पारी खेले, अगला दो मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे और आखिरी मैच में तीन बॉल पर सात रन की पारी खेले। रबी उल हक की बात करें तो लगातार तीन मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में चार विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। हरीश राव की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे, फिर एक विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह तीन विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। हसन महमूद की बात करें तो लगातार दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे, अगला मैच में विकेट लेस रहे, फिर तीन विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। बेंच प्लेयर की बात करें, मोहम्मद नवाज है, पथुम निशंका है, सैम आयुब है, बेनी हावेल है, सिकंदर रजा है, परवेज हुसैन इमान है विकेट कीपर, अलाउद्दीन बाबू है, जेफरी वंडर से है, रिपन मोंडोल है, रकीबुल हसन है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको video अच्छा लगे तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप तक नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से उस्मान खान को रखें, वेस्टमैन से शोएब मलिक को रखें, आफिफ हुसैन को रखें, रोनी तालुकदार को रखें। ऑलराउंडर से कर्टिस कैम्फर को रखें, जियाउर रहमान को रखें, मेहंदी हसन को रखें और अजमतुल्ला उमर चाई को रखें। बॉलिंग से मृत्युंजय चौधरी को रखे हैं, हसन महमूद को रखे हैं और निहादुज़्ज़मन को रखे हैं। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन अजमतुल्लाह उमरजाई है और वाइस कैप्टन आफिफ हुसैन है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन अजमतुल्लाह उमरजाई है और वाइस कैप्टन आफिफ हुसैन है। ये फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किए हैं तो जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।